आप चल रहे हैं बच्चों के एक्जाम, बच्चा के एक्जाम के समय सबसे ज़्यादा टेंशन होती है माता-पिताओं को, क्योंकि माता-पिता सभी जानते हैं और चाहते भी हैं कि बच्चा पढ़ लिखकर कुछ बने, उसके लिए उनकी प्रिपरेशन अच्छी हो और उनक सबसे अच्छा एफेक्ट उनकी पढ़ाई पर पढ़ता है यदि बच्चों के पढ़ाई के टाइम पर घर में महमान आ जाते हैं तो बच्चों की किच-किच और घर में होने वाले हजारों काम उनकी पढ़ाई को उनकी डारेक्शन को चेंज कर देता है जिसकी वजह से दोरन हम सभी चाहते हैं कि हमारा बच्चा पढ़ लेकर कुछ बने और उसके लिए हम उसकी पढ़ाई को सबसे जादा एहमियत देते हैं ताकि बच्चा पढ़े और पढ़ने के लिए उसे एक आंथ कमड़ा भी देते हैं तो यदि आप अपने बच्चे के स्टडी रूम तै जिसके बज़ा से उसकी जीवन पर उसकी पढ़ाई पर अच्छा परभाब पढ़ेगा और उसकी बज़ा से भय अच्छे से पढ़ लेकर अच्छे मांक्स लेकर पास होगा नमबर दो यदि आप बच्चों के स्टडी के लिए परिशान हो रहे हैं उसके लिए ज़्यादा चिंता करते हैं क्योंकि बच्चा नहीं पढ़ पा रहा है तो उसके कमरे के सामने की हमेशा डारेक्शन देखें कमरे को हमेशा पूरव और पश्शन दिशा में रखना चाहिए क्योंकि कमरा जिस साइट से सूरज पुगता है उस साइट पर यदि बच्चे का कमरा तयार करते हैं तो उस जगा पर बच्चे का मन अच्छे से लगता है और बच्चे का ध्यान भी पूरव दिशा में होना और खास ख्यार रखे कि बच्चे के study के room के सामने कोई भी टुटी फुटी चीज या खिलोने कुछ भी ना रखें क्योंकि इस चीज का effect बच्चे की आखो पर, गले पर, नाख पर सब जगा पड़ता है जिसकी वज़ा से बच्चों को infection तफ हो सकता है तो आप कोशिश करें कि बच्चे के study के room के सामने आप ऐसी चीज़े कोई भी ना रखें क्योंकि बच्चों की पड़ाई तो दूर होती है उसकी वज़ा से आखों में infection भी हो सकता है बच्चे की study room के अंदर जो table होती है उसके ओपर आप हमेशा काची glass या फिरामिट से बने हुए एक गणेशी रख सकते हैं रक्षमी मा रख सकते हैं क्योंकि गणेशी की किपा हमेशा घ्यान बुदी से की जाती है क्योंकि गणेश भगवान चतूर भी है और चालाग भी इसलिए बच्चे को यदि आप पढ़ाय के डिक्टेशन में लेके जा रहे हैं तो उसके लिए आप गणेश भगवान की अराणना करवाएं और प्रामिट की तस्वीर यानि की गणेश भगवान की ही प्रामिट दे और उसे टेवल पर रखकर ही बच्चा पढ़े मा सरसुदी की भी आप तस्वीर लगा सकते हैं जिसे की बच्चों को ग्यान और गुती मिले और बच्चे का मान सीकतरोबर हमेशा ठंडा रहे और बच्चे को याद अच्छे से मिला बच्चे का पढ़ने की तरफ ध्यान देखकर आपको यह पता लगाना चाहिए कि बच्चे का किस तरफ ध्याने संगीत की तरफ है क्या बच्चे का माईड जब आप समझ जाओगे तो उसकी लिए उसके तयारी भी करा सकते हैं यदि बच्चे को तयार करना है तो उसके लिए पहले उसके दिमाग को समझना होगा क्योंकि यदि आप बच्चे की दिमाग को समझ सकते हैं उसकी definition को समझ सकते हैं कि उसके दिमाग में पढ़ाईगा क्या महत्व है क्या आप करना चाहता है तो उससे आपका भी दिमाग सांत रहेगा और आप उसकी पढ़ाई में भी ध्यान से महनत करवा सकते हैं और याद रखे कि यदि बच्चे की पढ़ाई से रिलेटेड कुछ भी चीज हो या संगीर से रिलेटेड हो हमेशा उत्तर पूर्व दिशा मे हैदपूर्ण होती है मुख्य स्थान होता है जहां से आपको ज्यान सब्सक्राइब होगा चाहते हैं कि आपका बच्चा इंटेलिजेंट हो उस पर कोई बोज ना हो बच्चा अच्छे से मार्क्स लेकर पास हो तो उसके लिए आप मिशा स्टडी रून के सामने कभी भी आ आइना ना लगाएं क्योंकि आइना बच्चे को दो गुणा बोज दिखाता है कभी भी बच्चा पढ़ता हुआ अगर अपने आइने में देखता है या उसके पर्च्छाइक उसकी तरफ नजर आती है तो उससे बच्चे के इतसर पर पोज हो जाता है जिससे बच्चे को याद तो कम रहता है और जिसकी वज़ा से उसे टैंशन जारा हुजाती है कि एक्साम आने वाले हैं और जिसकी वज़ा से इसकी तयारी और प्रेप्रेशन में बहुत कमी रह जाती है तो आप कोशिश करें कि बच्चे के स्टडी रूम के सामने आईना बिलकुल ना लगाएं क्योंकि आईना लगाने से बच्चे पर बेप्रित असर पड़ेगा जिससे बच्चा याद नहीं कर पाएगा तो यदि आप चाहते हैं कि बच्चे आपका मेहनत करके पास हो अच्छे माग से पास हो तो आप इन चीजों को बिलकुल ना करें कोशिश करें आप हरी भरी चीजे रखें मनी प्लांट रखें जिसकी वज़ा से बच्चे की डारेक्शन में चेंज हो और उसकी दिशाए चारो तरफ फैले और उसका ग्यान भी चारो तरफ से अरजित हो तो मनी प्लांट का बौदा आप अपने स्टडी रूम में रख सकते हैं तो यह है बह चीजे यदि आप करते हैं तो आप अपने बच्चे के स्टडी में बहुत जादा सफलता प्राप्त करवाते हैं और उससे उस बच्चे का ग्यान जीत होगा मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले जब तक के लिए मैं प्रिती सिल वास्ता आप से इजाज़ लेती हूँ